नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में, Realme Nazo 30 vs Samsung Galaxy M12 का फुल डेप्थ कमपारिसन करने वाले हैं, इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करे तो, Nazo 30 में 6.39 इंच जब की Galaxy M12 में 6.46 इंच की लेंथ मिलती है width की बात करें तो नाजो 30 में 2.97 इंच जब की galaxy M12 में 2.99 इंच की width मिलती है बात करें थिकनेस की तो नाजो 30 में 0.37 इंच जब की galaxy M12 में 0.38 इंच की थिकनेस मिलती है जोकी नाजो 30 से ज्यादा है अब बात करते हैं weight की तो, Nazo 30 में 192 grams जबकि Galaxy M12 में 221 grams का weight देखने को मिलता है जो की Nazo 30 से ज्यादा है तो चलिए अब हम display को compare करते हैं Display type की बात करें तो, Nazo 30 में IPS LCD जबकि Galaxy M12 में ATFT LCD की display मिलती है Aspect ratio दोनों phone में same ही 20 ratio 9 मिलता है बात करें display size की तो, दोनों phone में same ही 6.5 inches मिलती है Display resolution, Nazo 30 में 1080 by 2400 और Galaxy M12 में 720 by 1600 मिलता है Screen to body ratio, Nazo 30 में 83.36 प्रतिशत जबकि Galaxy M12 में 81.95 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI density की तो, Nazo 30 में 405 प्रतिश जबकि Galaxy M12 में 270 प्रतिश प्रतिश मिलती है अब देखते हैं display के अन्य features यानि विशेशताई की जो की mobile phone का महत्वपूर्ण हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा features camera की दोस्तों, सबसे पहले बात करें man camera की तो, Nazo 30 में 4 camera देखने को मिलता है जिसमें की primary camera, macro camera, depth camera देखने को मिलता है और galaxy M12 की बात करें तो इसमें भी हमें 4 camera देखने को मिलता है जिसमें की primary camera, ultra wide angle camera, macro camera और आखिर में depth camera देखने को मिलता है बात करें video camera की तो, Nazo 30 में 8 different type के features मिल जाते है और galaxy M12 की बात करें तो उसमें 7 different type के features मिल जाते है अब बात करें फ्रंट कैमरा यानि की सेलफी कैमरा की तो नाजो 30 में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की 6 डिफरेंट फीचर्स मिलते है और गालेक्सी M12 में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है जिसमें 5 डिफरेंट फीचर्स मिलते है अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहेले CPU जोकी speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं GPU की बात करें तो, नाजो 30 में Mali G76 MC4 जबकि Galaxy M12 में Mali G52 MP1 मिलता है चिप सेट की बात करें तो, नाजो 30 में MediaTek Helio G95 और Galaxy M12 में Samsung Exynos 8 Octa 850 मिलता है बात करें RAM की तो दोनों phone में सेम ही, दो variant देखने को मिलता है और दोनों phone में सेम ही 4GB, 6GB की RAM मिलती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो, नाजो 30 में दो variant देखने को मिलता है जिसमें 64GB, 64GB की storage मिलती है जबकि Galaxy M12 में दो variant देखने को मिलता है जिसमें 64GB, 128GB storage मिल जाती है एक्सपांडबल memory की बात करें तो, नाजो 30 में अप्टो 256GB जबकि Galaxy M12 में अप्टो 1TB है ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों phone में Android V11 देखने को मिलती है बाटरी नाजो 30 में 5000mAh जबकि Galaxy M12 में 6000mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते हैं कलर्स की बात करें तो, नाजो 30 में 2 कलर्स जबकि Galaxy M12 में 3 कलर्स आप्शन मिलते है सब information देखने के बाद बात करें प्राइस की तो, नाजो 30 में 2 variant देखने को मिलते है जो की 4 GB RAM 64 GB storage के साथ 12,999 रूपीज 6 GB RAM 64 GB storage के साथ 13,499 रूपीज में मिलता है वही अगर बात करें Galaxy M12 की तो उसमें 2 variant देखने को मिलते है जो की 4 GB RAM 64 GB storage के साथ 12,092 रूपीज 6 GB RAM 128 GB storage के साथ 14,390 रूपीज में मिलते है दोस्तों अब बात करते हैं प्रांज और कॉंस यानि की फाइदे और नुकसान की तो ट्रियल मी नाजो 30 में 6 फाइदे और 1 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें सामसंग गालेक्सी M12 की तो उसमें 4 फाइदे और 2 नुकसान देखने को मिलता है फाइनली बात करें है result की तो display में नाजो 30 आगे है, main camera में दोनों phone सेम ही है, front selfie camera में दोनों phone सेम ही है, performance में नाजो 30 आगे है दोस्तों, अब हम same price में आने वाले दूसरे phone को भी देख लेते हैं, पहले competitor phone की बात करें तो उसमें Xiaomi Redmi Note 10 है, जो की 12,499 रुपे में मिलता है, दूसरा Realme Nazo 30 Pro है, जो की 14,999 रुपे में मिलता है तीसरा Realme 8 है, जो की 13,999 रुपे में मिलता है, और last competitor phone की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy M32 है जो की 16,999 रुपीज में मिलता है, और ये सारे phone की details आपको description में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा है, ये आपके किसी भी काम में आया है, तो प्लीज लाइक करना मत भूलना